हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपक देवतवाल और आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। भाइयों, इस वक्त की सबसे बड़ी देश की योजना के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं, जो अभी सरकार ने नई चालू की है, स्पेशल फोर यानी कि गर्भवती महिलाओं के लिए। जो गर्भवती महिलाओं को प्रसव कराने में सारा खर्चा आता है उसको सरकार ने फ्री कर दिया है और एक योजना चालू की है जिसका नाम है प्रधानमंत्री सुमन योजना। इसका आपको किस प्रकार ऑनलाइन आवेदन करना होगा तथा इसमें क्या-क्या जानकारी है वो सारी जानकारी आराम से हम विस्तार से इस वीडियो में देंगे, ताकि देश की कहीं के भी रहने वाली महिला अपना फ्री में प्रसव करा सके। तो उसकी सारी जानकारी इस वीडियो में देंगे, इसलिए वीडियो अंत तक आराम से पूरा देखना। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो चलो भाइयों स्टार्ट करते हैं। देखो भाइयों, सरकार ने इस योजना देखो भाइयों, सरकार द्वारा इस सरकारी योजना को शुरू करने का मुख्य उद्देश्य है देश की सभी गर्भवती महिलाओं को सुरक्षित प्रसव प्रदान कराना, जिससे सुरक्षित प्रसव को बढ़ावा मिल सके और इस योजना का लाभ देश के सभी गर्भवती महिलाओं को दिया जाएगा, जिससे सभी गर्भवती महिलाओं को सभी प्रकार की चिकित्सा सुविधा भी दी जाएगी। इस योजना के अंतर्गत गर्भवती महिला को एक प्रशिक्षित नर्स के द्वारा देखरेख में रखा जाएगा, जहां उसकी अच्छी देखभाल हो सकेगी। इतना ही नहीं, गर्भवती महिला को साल में चार बार चिकित्सीय जांच जिला सरकारी अस्पतालों में या तहसील या ग्राम स्तर पर की जाएगी। हर जांच तीन महीना पर होगी और इस योजना के माध्यम से सरकार एक सौ प्रतिशत तक सुरक्षित प्रसव प्रदान करेगी। इस योजना के अंतर्गत नॉर्मल डिलीवरी का प्रावधान भी है। यदि किसी कारणवश ऑपरेशन करना पड़ा तो उसका भी सारा खर्चा सरकार द्वारा वहन किया जाएगा। यानी कि भाई अब चिंता की कोई बात नहीं है। अगर आप ग्राम शहर कहीं पर भी रहते हो तो आपको ग्राम में ही जैसे आंगनबाड़ी केंद्र होते हैं, वहां पर जो चिकित्सीय जांच होगी हर तीन महीने में एक बार, वो एक प्रशिक्षित नर्स द्वारा की जाएगी। और जितना भी डिलीवरी में खर्च आता है अस्पताल के अंदर, सरकार प्रधानमंत्री सुमन योजना के तहत सारा खर्चा सरकार उठाएगी फ्री में। अब इसके तहत आपको क्या क्या लाभ मिलेगी वो सुनिए। इस योजना के अंतर्गत सरकार द्वारा गर्भवती महिलाओं को कई प्रकार की सुविधा दी जाएगी। इस योजना के अंतर्गत एक गर्भवती महिला को सभी प्रकार की चिकित्सा सुविधा दी जाएगी। साथ ही गर्भवती महिला को साल में चार बार चिकित्सीय जांच अस्पतालों तथा तहसील या ग्राम स्तर पर की जाएगी। इसका मतलब है कि हर तिमाही पर एक जांच होगी। गर्भवती महिला को एक प्रशिक्षित नर्स के द्वारा देखरेख में रखा जाएगा। साथ ही गर्भवती महिला को चिकित्सा के दौरान सभी प्रकार की दवाई मुफ्त में दी जाएगी। यदि किसी कारण से प्रसूति का ऑपरेशन करना पड़ता है तो उसका भी सारा खर्चा सरकार ही उठाएगी। डिलीवरी के दौरान अस्पताल पहुंचने के लिए फ्री में एम्बुलेंस की सेवा भी सरकार देगी। एम्बुलेंस बुलाने के लिए आप टोल फ्री नंबर है 102 या 108 पर कॉल कर सकते हैं। जब आपको डिलीवरी के लिए अस्पताल जाना होगा तो आप इन दोनों नंबरों टोल फ्री नंबर पर कॉल करके आप घर पर ही एम्बुलेंस की सेवा मुफ्त में पा सकते हो। तो भाइयों, इसका ऑनलाइन आवेदन भी सरकार ने चालू नहीं किया है। प्रधानमंत्री सुमन योजना का ऑनलाइन आवेदन ई मित्र के माध्यम से अभी जल्द चालू हो जाएगा। लेकिन आपको बताना चाहते हैं, अब सारे सरकारी अस्पतालों में यानी कि देश के सभी सरकारी अस्पतालों में मात्र एक रुपया की पर्ची कटवानी होगी आपको। जब आप डिलीवरी के लिए पहुंचोगे अस्पताल में तो एक रुपये की पर्ची कटवाकर आप इस योजना के तहत पूरा लाभ उठा सकते हैं।
तो मेरी सभी भाइयों से विनती है, अगर आपको कोई भी सवाल हो तो कमेंट करके हमें जरूर बताएं, आपकी अधिक जानकारी हम आपको जरूर देंगे। इसलिए अपना नाम और मोबाइल नंबर कमेंट में कर देना ताकि आपको मोबाइल नंबर पर हम आपको पूरी की पूरी सेवा प्रदान कर सके। और आपसे विनती है भाइयों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फेसबुक व्हाट्सएप सभी जगह, ताकि देश के हर नागरिक तक ये वीडियो पहुंचे और प्रधानमंत्री सुमन योजना का वो भी लाभ उठा सके। अगर नई वीडियो के लिए आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारे साथ जुड़ सकते हैं, साथ ही बेल आइकन जरूर दबा लेना ताकि मैं अन्य कोई भी नई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा आपके पास। तो वीडियो में आज इतना ही भाइयों, जय हिंद जय भारत।